दोस्तों, ये हमारे पास हमारा विंडोज़ का कंप्यूटर है, desktop है, और अगर आपके पास भी कंप्यूटर है या फिर आपके पास laptop है विंडोज़ का, तो आप नॉर्मली जब अपने मोबाइल फ़ोन से कोई data जैसे कि फ़ोटोज़ हो गया, वीडियोज़ हो गया, इसको आप ट्रांसफ़र करते हो अपने laptop PC के ऊपर या अपने laptop PC से कोई फाइल को आप अपने मोबाइल फ़ोन पर ट्रांसफ़र करते हैं, तो नॉर्मली आप भी इस तरीके से data cable को कनेक्ट करके ट्रांसफ़र करते होंगे। लेकिन यार इसमें ना टाइम फालतू में ख़राब होता है। लेकिन अभी गूगल ने एक बहुत ही कमाल की एप्लीकेशन को लॉन्च किया है, जिसके थ्रू आप अपने laptop PC से अपने मोबाइल फ़ोन में, अपने मोबाइल फ़ोन से अपने विंडोज़ pc में data को बहुत ही क्विक तरीके से ट्रांसफ़र कर पाएंगे। और कैसे करना है इस वीडियो में आप जानेंगे। हेलो गाइस, मेरा नाम नवीन है, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Humsafar Tech। तो चलिए सीखते हैं।
सबसे पहले आपको अपने laptop PC के ऊपर आना है और आपको ब्राउज़र ओपन करना है। जैसे हम यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र ओपन कर रहे हैं, अब आपको सर्च करना है nearby share. दोस्तों अभी एंड्रॉयड ने हाल ही में यहाँ पर nearby share application को यहाँ पर लॉन्च किया है। तो आपको जो पहली वेबसाइट नजर आएगी W W W dot Android dot com, आपको इस वेबसाइट के ऊपर क्लिक करना है। नीचे आप आएंगे गेट स्टार्टेड विद बेटा, आप क्लिक करेंगे इसके ऊपर। यहाँ पर आपके सामने सेटअप डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। आपको इसके ऊपर डबल क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपका यहाँ पर यस करने के लिए कहेगा, तो आप इसको इंस्टॉल करेंगे और यहाँ पर जो आपने अभी सर्च किया था ब्राउज़र पर उसको आप क्लोज़ कर देंगे। अभी हमारा यहाँ पर जो है सेटअप इंस्टॉल हो रहा है, यानी कि डाउनलोड हो रहा है pc के ऊपर। तो हमारा यहाँ पर डाउनलोड कंप्लीट हो चुका है। अब आपको उसको सर्च कैसे करना है, विंडोज़ के ऊपर आपको क्लिक करना है यहाँ पर होम पेज पे। अब आप यहाँ पर लिखेंगे नियर बाय, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे आप नियर कर लिखेंगे तो यहाँ पर nearby share beta from Google आ जाएगा। आप इसको सिंपली ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस नज़र आएगा। अगर आपको साइन इन के लिए बोलता है तो आप साइन इन भी कर सकते हैं। अगर आप जो है ना चाहे तो आप विदाउट साइन इन के भी इसका यूज़ कर पाएंगे, ठीक है। तो अभी यहाँ पर आपको सबसे पहले सेटिंग करनी है। यहाँ पर डिवाइस इज़ हिडन, तो इसको आपको चेंज करना है रिसीव्ड फ्रॉम एवरीवन। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, अब गाइज आपको अपने laptop PC के ऊपर सबसे पहले एक सेटिंग और करनी है। वो आपको करनी है कि आपके laptop PC पर जो आपका ब्लूटूथ है इसको आपको ओपन करना है, ऑन करना है। साथ ही साथ में आप इसको वाईफाई को भी ऑन कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर हमारी ये सेटिंग हो चुकी है। अब गाइज आपको जाना है अपने एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद आप आएंगे और गूगल यहाँ पर सर्च करेंगे। जैसा हमारा गूगल का ऑप्शन आ चुका है, अब आप नीचे आएंगे और यहाँ पर एक ऑप्शन है डिवाइस एंड शेयरिंग का। आप डिवाइस एंड शेयरिंग के ऊपर क्लिक करेंगे। सबसे लास्ट में आप देखेंगे nearby share का एक ऑप्शन है, आपको इसको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप इसको यहाँ से ऊपर से ऑन कर देंगे। हमने इसको ऑन कर लिया है, ठीक है। अब आप देखेंगे चाहे तो आपके मोबाइल फ़ोन की नोटिफिकेशन में भी आपको ये पर शो कर शो करेगा नीचे nearby share. तो जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो इसको भी आप यहाँ पर जो है एवरी वन कर देंगे, ठीक है। जैसे आप इसको एवरी वन करेंगे, डन कर देंगे, तो अब हमारा यहाँ पर जो है एवरी वन किसी को भी हम शेयर कर सकते हैं, ठीक है।
तो डायरेक्टली अब आपको करना यह है कि अब हम आ चुके हैं अपने pc के ऊपर। अगर आपको कोई फ़ाइल को, जैसे कि फ़ोटोज़ या वीडियोज़ को आपको ट्रांसफ़र करना अपने फ़ोन के ऊपर, तो आप directly one by one file को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर आप पूरा का पूरा फोल्डर को शेयर करना चाहते हैं तो सेलेक्ट फोल्डर कर सकते हैं। मैं आपको एक फ़ाइल ट्रांसफ़र करके दिखाता हूँ। सेलेक्ट फाइल हमने क्लिक किया। अब यहाँ पर जहाँ पर भी आपकी फ़ाइल है ना, आप उसको देख लेंगे कहाँ पे है। जैसे हमारे एक वीडियो है, इसको मुझे शेयर करना है तो मैं इसको सिंपली ओपन करूँगा और थोड़ा सा हम यहाँ पर वेट करेंगे। अभी ये देखिए डेमो Humsafar Tech हमारी आईडी है, जिसको हमने अभी यहाँ पर जो है ऐड किया था, हमारे फ़ोन का आईडी है ये। तो हम इस डिवाइस को क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमारे फ़ोन पर नोटिफिकेशन के लिए आएगा यस, तो आप उसको एक्सेप्ट कर लेंगे। जैसे आप इसको एक्सेप्ट करते हैं, अब देखिए हमारे फ़ोन में डेटा रिसीव हो चुका है। अब गाइज मान के चलो आपको अपने mobile phone से कोई फाइल को ट्रांसफ़र करना है। फॉर एग्जांपल मैं आपको अभी दिखा देता हूँ एक वीडियो। यहाँ पर एक वीडियो है, इसको मुझे शेयर करना है, तो सबसे ऊपर शेयर का एक आइकन है, मैं इसको शेयर पर क्लिक करूंगा और सबसे ऊपर ही मुझे नजर आएगा नियर बाई का, ठीक है। ये नियर बाई आपको तभी नजर आएगा जब आपकी सेटिंग में इसको ऑन रहेगा। और एक बात आपको ध्यान रखना है कि आपके mobile phone में भी ब्लूटूथ और आपका वाईफाई जो है ऑन रहना चाहिए। इस बात का आपको खासकर ध्यान रखना है, क्योंकि ये जो कनेक्ट करता है वो ब्लूटूथ और वाईफाई के माध्यम से एक दूसरे को कनेक्ट करता है, तभी आप फाइल भेज पाते हैं। तो सबसे टॉप पर देखेंगे नियर बाय का एक ऑप्शन है, हम इसको सेलेक्ट करेंगे। तो अभी हम pc से इसको पहले डन कर लेते हैं। डन करने के बाद थोड़ा वेट करेंगे। अब देखिए यहाँ पर हमारा डिवाइस दिखा रहा है, ठीक है। हम इसको क्लिक करेंगे, हमारा pc का डिवाइस, और अभी आप देखो हमारे pc के ऊपर एक्सेप्ट के लिए कहेगा तो आप इसको एक्सेप्ट करेंगे। जैसे एक्सेप्ट करेंगे, अभी ये बावन एम बी का फाइल है, बिल्कुल ये पाँच से दस सेकंड में इजीली हमारे pc के ऊपर ट्रांसफ़र हो चुका है। अब गाइज आपको एक बात ध्यान रखना है, जो भी आप डेटा अपने फ़ोन से अपने laptop pc के ऊपर ट्रांसफ़र करते हैं ना, वो आपको कहाँ पर शो करता है। सबसे ऊपर आप सेटिंग्स में जाएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो आपका फाइल है वो डाउनलोड वाले फोल्डर में नज़र आएगा। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ माई pc में जाके डाउनलोड में। ये मैंने अभी वीडियो यहाँ पर शेयर करी थी, ये आ चुकी है। अगर आप चाहे तो इसका लोकेशन भी चेंज कर सकते हैं। अगर आप चाहे तो इसको desktop में या किसी और फोल्डर में सेव करना चाहते हैं तो आप यहाँ से इसको चेंज कर देंगे। तो आपका ये फाइल जब भी आप फ़ोन से रिसीव करोगे वहीं जाकर ये फाइल आपका सेव हो जाएगा। तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से किसी भी फाइल को अपने एंड्रॉयड फ़ोन से अपने laptop pc के ऊपर ट्रांसफ़र कर सकते हैं या फिर अपने laptop pc से अपने एंड्रॉयड फ़ोन के ऊपर ट्रांसफ़र कर पाएंगे, और ये एकदम फ्री है। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं।